तो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने वाला हूँ आप कैसे किसी भी बच्चे को English कैसे रीड करना कैसे सिखा सकते हैं, ठीक है। तो इसके कुछ सिंपल स्टेप्स है, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है। सो पहले हम स्टार्ट करेंगे पहले स्टेप से। वो क्या है हमारा पहला स्टेप है phonic sound. Phonic sound awareness. सबसे पहले बच्चे को अवेयरनेस करानी है फोनिक साउंड से। तो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं नर्सरी राइम्स। यूट्यूब पे आपको बहुत सारी नर्सरी राइम्स मिल जाएंगी जिसमें हर एक लेटर्स का, अल्फ़ाबेट लेटर्स के साउंड्स सिखाते हैं, ठीक है, उसमें बताते हैं, तो जिसमें बच्चा राइम को एंजॉय भी करेगा और साथ साथ में एंटरटेनमेंट के साथ वो जो अल्फ़ाबेट्स लेटर्स होंगे उनके साउंड भी सीख जाएगा। Like A is a a a A is a a a a apple. So यहाँ ए का साउंड क्या है? अ, और आप इसे English में लिख सकते हैं ए is a a a apple, ठीक है, यानी कि ए का साउंड क्या हो गया? अ। ऐसे ही बी is a ब ब ब बॉल। तो ये जो राइम्स होती हैं उनमें ऐसे ही आपको सॉन्ग्स मिल जाएंगे जिसमें हर एक लेटर के बाद उसका साउंड बताया जाएगा। और जैसे ही अगर आप इसे बच्चों को सिखाना दिखाना स्टार्ट करेंगे, लाइक बी is a बा बा बा, so once the children learn all these letter sound, it will be easier to start with your childrens to और your kids to start reading English. So once बच्चों को अवेयरनेस हो जाती है फोन फोनिक फोनिक साउंड से, तो आप जो सेकंड स्टेप है वो क्या है वो देख लो। तो सेकंड स्टेप है आपका कि आपको बहुत ही सिंपल सिंपल वर्ड्स कार्ड बनाना है, वर्ड्स कार्ड बनाना है या वर्ड्स बच्चे को लिखना लिख के देना है, ठीक है। और कैसे words, like B A T bat, C A T cat, and like P I G pig, pine, P E N pen. So ये थ्री लेटर्स वाले जो वर्ड्स है आपको बच्चे को लिख के देने हैं। उसके बाद आपको उस इन्हें ज़ोर से पढ़ना है और बच्चे से पूछना है कि पहला जो लेटर था, पहला जो लेटर आया इसमें उसका क्या साउंड था, ठीक है। पहला जो उन्होंने साउंड सुना उन्होंने वो कौन से लेटर का साउंड सुना, जैसे बैट, तो पहले बैट आया यानी कि बै, तो बै फॉर बी, फिर सुना अ ए, तो ए फॉर ए, एंड फिर ट, जो ट साउंड सुना हो वो किसका साउंड होता है, टी का। तो आप ऐसे बच्चों से हर एक जो जो जैसे कोई वर्ड बोलते हैं हम थ्री लेटर वाला वर्ड, तो तीनों जो ये साउंड है इनकी पहचान करानी है कि कौन सा लेटर का है। इससे बच्चे को क्या होगा, इससे बच्चा थोड़ा अवेयर होगा और यूज़ करना सीखेगा इन साउंड्स वर्ड को। ठीक है, ठीक है। तो फर्स्ट साउंड आपको पहचानवाना है, पहचानवाना है अपने बच्चे से, सेकंड साउंड रिकग्नाइज कराना है और थर्ड साउंड रिकग्नाइज कराना है कि किस किस लेटर का है। फाइन। सब आते हैं थर्ड, जो थर्ड इसकी इम्पोर्टेंट है वो क्या है, आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। जो थर्ड थिंग है गाइस, थर्ड जो टिप है वो क्या है, वो थर्ड टिप मैं आपको बताया था पहले। तो थर्ड टिप ये है कि आपको बच्चे के साथ प्ले करना है with words, play word game with kids, game with kids at home. तो कैसे करना है, तो आपको बच्चों से पूछना है कि कोई वर्ड है, जैसे कि सपोज मैंने स्टार्ट किया विद बर्ड, ठीक है, जो बर्ड वर्ड है वो किस साउंड से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, या फिर आप पूछ सकते हैं कि कौन साउंड से स्टार्ट हो रहा है, उसके बाद उसे बताना है कि ये साउंड किस लेटर के लिए यूज़ होता है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, बच्चे को पहचानना स्टार्ट हो जाएगा कि कोई भी वर्ड किससे स्टार्ट हो रहा है। फिर जो जो साउंड्स यूज़ हो रही है उस वर्ड में, उनके उनको प, बच्चे को पता होगा कि कौन सा लेटर इस साउंड्स के लिए यूज़ हो रहा है। तो इससे क्या होगा, बच्चे को स्पेलिंग बनाना आएगा, ठीक है, वर्ड बनाना आएगा, और इससे अवेयरनेस आएगी बच्चे को कि वर्ड्स कैसे बनते हैं। लाइक और साथ में आप ऐसे पूछ भी सकते हैं कि उसे और वर्ड गेम के साथ आप पूछ सकते हैं कि राइमिंग वर्ड्स क्या है, जैसे कि बैट का हमारा राइमिंग वर्ड्स क्या है, ये आप पूछ सकते हैं। तो बैट का जो राइमिंग वर्ड है वो कैट हो गया, हैट हो गया। तो ये राइमिंग वर्ड से भी आप अपने बच्चे को इंट्रोड्यूस करा सकते हैं सेकंड स्टेप के बाद। फाइन। सो ये games, वर्ड games आपको खेलने हैं with your kids to get better understanding of words. अब आ गया गाइज फोर्थ जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो होती है हमारी वोकेबलरी। और वोकेबलरी में आपको क्या कराना है, आपको हर बच्चे को हर वर्ड्स की मीनिंग बतानी है, ठीक है, मीनिंग बतानी है, उनकी डेफिनेशन बतानी है, या फिर वो किस कॉन्टेक्स्ट में वर्ड को यूज़ करते हैं वो बताना है।
Fine. So आपको अब वर्ड्स हमने पढ़ना सिखा दिया, मतलब, अ, साउंड पहचानना सिखा दिया है, रिकग्नाइज कराना सिखा दिया है। साथ में अगर उनको मीनिंग पता चलेगी उससे और उनका जो एंगेजमेंट होगा वो बढ़ेगा इन, अ, english reading में, ठीक है। सो आपको वर्ड्स को पढ़ना और साथ में उसकी मीनिंग भी, मीनिंग भी साथ में आपको समझानी होगी। और आप यूज़ कर सकते हैं, अ, जैसे कि कोई स्टोरी बुक है, स्टोरी कोई पढ़ाइए, ठीक है, और पॉइंट आउट करें हर एक वर्ड को विद फिंगर, ये वर्ड क्या है, ये वर्ड क्या है, विद मीनिंग, ठीक है। और इन्फॉर्मेशन बुक्स भी यूज़ कर सकते हैं और साथ में उसे स्टोरी बताए, क्योंकि स्टोरी बुक से क्या होता है कि बच्चा थोड़ा इंटरेस्ट लेता है रीडिंग में, और अगर जब तक उसे इंटरेस्ट नहीं आएगा वो बिल्कुल इंटरेस्ट दिखाएगा नहीं, और अगर बच्चे को इंटरेस्ट नहीं है तो वो बिल्कुल रीड नहीं करेगा। तो इंटरेस्ट स्टोरी बुक्स में आता है, तो स्टोरी बुक्स पढ़ना सिखाए और विद स्टोरी या विद कॉन्टेक्स्ट, जिससे कि इंगेजमेंट लगातार रहे। एंड जो फिफ्थ टिप है वो होती है हमारी फ्लुएंसी। अब ये फ्लुएंसी कैसे आएगी, ठीक है, तो फ्लुएंसी होती है हमारी कि किसी भी, अ, रीड करना with speed, aloud and understanding and accuracy. तो ये आप कैसे सिखाएंगे बच्चे को, थोड़ा तेज, ठीक है, और एक हैबिट होती है कि एक सेंटेंस को एक बार में बोलना होता है, बीच में हमें ब्रेक नहीं लेना है। जैसे कोई सेंटेंस हमने लिखा हुआ है उसे पूरा एक साथ रीड कराना है फुल स्टॉप तक, उसके बाद ही थोड़ा ब्रेक लेके, हल्का सा ब्रेक लेके, अ, मिली सेकेंड्स का ब्रेक लेके फिर दूसरा सेंटेंस स्टार्ट करना है और बीच में ब्रेक नहीं लेना है, ठीक है। सो ये जो बेसिक चीज़ है ये भी आपको at the end of the things आपको पहचान बतानी होगी अपने kids को, ठीक है, जो भी है। और and now the last thing is to be patient. So the best way to teach kids to read is to make it fun. So आपको, uh, take it as a fun, मतलब बच्चे को एज अ फन सिखाना है जिससे कि वो बिल्कुल सीरियस ना हो, ठीक है, और इंटरेस्टिंग लगे बच्चे को, उस तरीके से आपको बताना है, सिखाना है, लाइक अ गेम जो बच्चे एंजॉय करते हैं। So yeah that that's all method you have to, uh, adapt to teach your kids to read English. Hope you like it. Uh, thanks for watching.